तो अब हमें कुछ इस प्रकार के प्रश्नों को सरल करना पड़ेगा या समाकलन करना पड़ेगा। F dash x upon f x, इस प्रकार के प्रश्न दिए गए होंगे जिसमें हमें समाकलन करना होगा। इसका जो उत्तर है ये मिलता है log of f of x। इस प्रकार के प्रश्नों को सरल करने के लिए हमें प्रतिस्थापन का उपयोग करना होता है, जहां पर हम हर में जो दी गई राशि है उसको हम लोग t मानते हैं और फिर आगे प्रश्नों को सरल करते हैं। इससे कुछ सूत्र की व्युत्पत्ति कर सकते हैं जिसका जो रिजल्ट है वो कुछ इस प्रकार है। Integration tan x d x equal to log of sec x या फिर minus log of cos x. दूसरा सूत्र integration cot x d x, ये आपको मिल जाएगा लॉग ऑफ साइन एक्स। इसमें तीसरा सूत्र integration cosec x d x equal to log of tan of x by two, या फिर इसे आप लिख सकते हैं log cosec x minus cot x, या फिर minus sign log of cosec x plus cot x. इसमें चौथा सूत्र हमें मिलेगा integration sec x d x equal to log of sec x plus tan x, या फिर minus log of sec x minus tan x, या फिर log of tan of pi by four plus x by two. तो ये जो चारों सूत्र हमें प्राप्त हुए हैं इसका उपयोग हम आगे प्रश्नों को सरल करने के लिए करेंगे। प्रश्न दिया गया है कि दिए गए फलनों का x के सापेक्ष समाकलन कीजिए। तो उसमें पहला फलन दिया गया है four into cosec square x upon one plus cot x. देखिए कि थोड़ी देर पहले हमने जो कंसेप्ट देखा था उसमें यदि हर में जो दी गई राशि है उसका अवकलन करने पर अंश में दी गई राशि प्राप्त होती है तो इस स्थिति में हर में दी गई राशि को हम प्रतिस्थापित करते हैं t से और उसका मान हमें लॉग ऑफ हर में जो दिया गया फंक्शन है वो हमें प्राप्त होता है। तो इस प्रश्न में हम यह मान करके चलेंगे कि माना one plus cot x equal to t, माना कि यह समीकरण एक है। यदि दोनों पक्षों का अवकलन करें तो वन तो कांस्टेंट है, शून्य मिल जाएगा, और कॉट एक्स का समा और कॉट एक्स का अवकलन करने पर हमें मिल जाएगा minus cosec square x d x equal to d t, या फिर आप यहां से लिख सकते हैं cosec square x d x equal to minus d t और ये समीकरण दो। तो यदि दिए गए फलन का समाकलन आई हो तो इसे हम लिखेंगे integration four into cosec square x upon one plus cot x और ये डी एक्स। समीकरण एक और दो में जो हमने प्रतिस्थापन करके निकाला है राशि, उसका उपयोग हम यहाँ पर करते हैं। ये फोर जो है ये कांस्टेंट है, इंटीग्रेशन से बाहर आ जाएगा। Cosec square x d x इसको हम लिख सकते हैं माइनस डी टी और वन प्लस कॉट एक्स इसको हमने माना है टी। यदि माइनस को हम बाहर ले लें तो minus four then d t upon t, ये लॉग टी है तो ये मिल जाएगा minus four into log t plus c, जहां पर सी समाकलन नियतांक है। अब पुनः टी का जो मान है वन प्लस कॉट एक्स वो हम पुट कर देते हैं तो हमें दिए गए फलन का इंटीग्रेशन प्राप्त होता है minus four into log of one plus cot x plus c, जहां सी समाकलन नियतांक है। अगला फंक्शन दिया गया है cos of two x plus x plus one upon x square plus sine of two x plus two x. यहाँ पर भी देखिए कि यदि आप हर में दिए गए फलन का अवकलन करते हैं तो अंश में दिया गया पद हमें प्राप्त होता है। इसके लिए भी हम प्रतिस्थापन विधि का उपयोग करेंगे कि x square plus sine two x plus two x equal to t, माना कि ये समीकरण एक है। दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो आपको मिल जाएगा two x plus two into cos two x plus two into d x equal to d t. यदि यहाँ से आप दो को उभयनिष्ठ निकाल लें तो आपको मिल जाएगा x plus cos two x plus one into d x equal to d t. यदि दो को हम पक्षांतर कर दें तो इसे हम इस तरीके से लिख सकते हैं, माना कि ये समीकरण दो है। अब यदि दिए गए फलन का अवकलन आई हो तो इसे हम लिख सकते हैं integration cos two x plus x plus one upon x square plus sine two x plus two x then d x. समीकरण एक और दो में जो प्रतिस्थापन उपयोग किया गया है उसको हम यहाँ पर अप्लाई कर देते हैं। तो अंश में जो पद है x plus cos two x plus one into d x, ये आपको मिल गया डी टी अपॉन टू और इस दिए गए पद को हमने माना था टी। तो यदि यहाँ पर दो जो है वो अचर राशि फ़ंक्शन से बाहर आ जाएगा, डी टी अपॉन टी, यहाँ से आपको मिल जाएगा log one by two into log t और प्लस सी, जहाँ पर सी समाकलन नियतांक है। तो यदि हम टी का मान यहाँ पर रख दें तो हमें दिए गए फलन का समाकलन प्राप्त होता है, जो कि है one by two log of x square plus sine of two x plus two x और प्लस सी। ये दिए गए फलन का समाकलन है।
इसमें तीसरा प्रश्न है, फ़ंक्शन है cos of two x upon sine x plus cos x का होल स्क्वायर, ये दिया गया फलन है। देखिए cos of to x इसे लिखा जा सकता है cos square x minus sine square x, त्रिकोणमितीय सूत्र का उपयोग कर रहे हैं, ये sine x plus cos x का होल स्क्वायर। और यदि इसे आप सरल करना चाहें तो आप इसको लिख सकते हैं cos x minus sine x into cos x plus sine x, a minus b into a plus b इस फॉर्मूले से, और ये अपॉन में है sine x plus cos x का होल स्क्वायर। तो ये जो पद है और इसका घात एक, ये दोनों कैंसिल हो जाएगा और अल्टीमेटली आपको जो फंक्शन मिल रहा है ये है cos x minus sine x upon cos x plus sine x. अब पुनः यदि हम cos x plus sine x इसको यदि t मान ले और ये समीकरण एक है, cos x का अवकलन करेंगे तो आपको मिल जाएगा माइनस साइन एक्स और sin x का अवकलन करेंगे आपको मिल जाएगा cos x, then dx equal to d t, या फिर इसे आप लिख सकते हैं cos x minus sine x into d x equal to d t, माना कि ये समीकरण दो है। अब यदि इस दिए गए फलन का समाकलन आई हो तो यहाँ से हम इसको डायरेक्टली लिख सकते हैं cos x minus sine x upon cos x plus sine x d x equal to cos x minus sine x d x, इसको आप लिख सकते हैं डायरेक्टली डी टी, और हर में जो राशि दी गई है इसे आप लिख सकते हैं टी। तो integration d t by t ये आपको मिल जाएगा लॉग टी प्लस सी, जहाँ पर सी समाकलन नियतांक है। अब यदि हम टी का मान रख दें तो हमें दिए गए फलन का समाकलन प्राप्त होता है। इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन का जो है, तो जो इंटीग्रेशन है वो मिला log of c, log of t, तो यह है log of cos x plus sine x और ये प्लस सी, जहाँ पर सी समाकलन नियतांक है और यही वह मान है जो हमें ज्ञात करना था। अगला फलन दिया गया है वन अपॉन ई का पावर एक्स माइनस वन। इस फलन का समाकलन हम सीधे तौर पर ज्ञात नहीं कर सकते, तो इसे सरल करने के लिए हम ई का पावर एक्स का अंश व हर में गुणा करते हैं।
तो आपको मिलता है y equal to ई का पावर x, e का पावर माइनस एक्स और e का पावर x और e का पावर माइनस एक्स मल्टीप्लाई होगा, अल्टीमेटली आपको मिल जाएगा माइनस वन और e का पावर माइनस एक्स। अब यदि आप, अब यदि इस हर वाले पद का अवकलन करते हैं तो अंश में दिया गया पद प्राप्त होता है। तो इसके लिए हम प्रतिस्थापन उपयोग करेंगे कि माना वन माइनस ई का power minus t equal to t, माना कि ये समीकरण एक, दोनों पक्षों का अवकलन करें तो ये अचर राशि है शून्य मिल जाएगा और ये ऋण ई का पावर माइनस एक्स का समाकलन, ई का पावर माइनस एक्स का अवकलन ई का पावर माइनस एक्स और माइनस, तो माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा और अल्टीमेटली आपको मिल रहा है ये ई का power minus x d x equal to d t. ये जो समीकरण है इसे हम दो मान करके चलते हैं। अब यदि दिए गए फलन का समाकलन को आई से प्रदर्शित करें तो ये वन अपॉन ई का power x minus one d x equal to e का power minus x d x upon one minus e का पावर माइनस एक्स। अब समीकरण एक और दो से हमने जो प्रतिस्थापन का उपयोग किया है उसे हम यहाँ पर अप्लाई कर देते हैं। तो ई का power minus x d x equal to ये आपको मिल गया डी टी और वन माइनस ई का पावर माइनस एक्स ये आपको मिल गया टी। यदि इसका हम समाकलन करेंगे तो हमें मिल जाएगा log of t plus c, जहाँ पर सी समाकलन नियतांक है। अब यदि टी का मान रख दें तो हमें मिलेगा log of one minus e का power minus x plus c। और सरल करना चाहें तो और सरल कर सकते हैं। ये हमें मिलेगा log of one minus one upon e का पावर x plus सी या फिर log of e का power x minus one upon e का पावर x plus सी। तो ये दिए गए फलन का समाकलन है जो कि हमें ज्ञात करना था। अगला प्रश्न दिया गया है one upon x log x into log of log x, ये हमें फलन दिया गया है। तो इसके लिए हम इस दिए गए फलन का को हम प्रतिस्थापित करेंगे log of log of x equal to t, माना कि ये समीकरण एक है। अब दोनों पक्षों का यदि हम अवकलन करें तो log of x जो होता है वो वन बाई एक्स मिलता है, तो यहाँ पर x के स्थान पर है log x। अब log x का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा वन बाई एक्स और फिर dx equal to d t. तो ये हमारा समीकरण दो। यदि दिए गए फलन का समाकलन i हो तो इसे हम लिखेंगे integration sign d x upon x log x into log of log of x। अब ये जो है इसको रिप्लेस कर देते हैं t से, अर्थात ये जो पद है ये t से रिप्लेस हो जाएगा, तो आपको मिल गया t अब देखिए dx upon ये x और log x, अर्थात ये पद और ये ये दोनों dt दे रहे हैं तो यहाँ से आपको मिल जाएगा dt। अब इस फलन का समाकलन आपको मिलता है log t plus c, जहाँ पर c समाकलन नियतांक है। अब t का मान पुनः समीकरण एक से रख देते हैं तो हमें दिए गए फलन का समाकलन प्राप्त होता है। तो ये है log of log of log of x और ये प्लस c, जहाँ पर c समाकलन नियतांक है। अगला फलन है sec x upon log of sec x plus tan x। अब यदि यहाँ पर प्रतिस्थापन उपयोग करें कि log of sec x plus tan x equal to t, माना कि ये समीकरण एक है, दोनों पक्षों का अवकलन करते हैं, log of x का अवकलन होता है वन बाई एक्स और x के स्थान पर यह पूरी राशि दी गई है, तो ये आपको मिल जाएगा one upon sec x plus tan x। अब sec x plus tan x का अवकलन, तो sec x का अवकलन होता है sec x into tan x और फिर tan x का अवकलन होता है sec square x, तो ये हो गया sec square x और फिर dx equal to D T। तो यहाँ से आप sec x को उभयनिष्ठ ले सकते हैं, तो हमें यहाँ पर मिल जाएगा sec x और ये हो जाएगा tan x plus sec x upon sec x plus tan x और dx equal to D T। ये दोनों पद कैंसिल हो जाएंगे, तो अल्टीमेटली हमें मिल रहा है sec x dx equal to D T, कि माना ये समीकरण दो है। यदि दिए गए फलन का समाकलन को हम i से प्रदर्शित करें तो ये मिलेगा i equal to integration sign sec x d x upon log of sec x plus tan x। Sec x d x इसे हम लिख सकते हैं dt और हर में जो दिया गया पद है इसको हमने t माना है, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा log of t plus c, जहाँ पर c समाकलन नियतांक है। अब यदि t का मान रख दे तो हमें समाकलन दिए गए फलन का समाकलन प्राप्त होगा। तो log of log of sec x plus tan x और ये प्लस c, ये दिए गए फलन का समाकलन है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अगला फलन दिया गया है one plus tan square x upon one minus tan square x. इस फलन का समाकलन ज्ञात करने के लिए इसे हम पहले थोड़ा सरल कर लेते हैं।
टेन एक्स को यदि हम sine upon sine x upon cos x से रिप्लेस कर दें तो ये फलन हमें मिलेगा one plus sine square x upon cos square x और फिर upon one minus sine square x upon cos square x. यहाँ पर अंश में जो यहाँ पर ये पद है, इसका भी समाकलन, अंश में जो दिया गया पद है भिन्न, इसका हर का लघुत्तम समापवर्त कॉस स्क्वायर एक्स और यहाँ पर भी हमें कॉस स्क्वायर एक्स मिलेगा। तो यदि इसे और सरल कर लें तो हमें मिल जाएगा cos square x plus sine square x upon cos square x minus sine square x. Cos square x और कॉस स्क्वायर एक्स कैंसिल हो जाएगा। अब चूंकि cos square theta plus sine square theta equal to one होता है तो इसे हम लिख सकते हैं वन और cos square x minus sine square x इसे हम लिख सकते हैं कॉस ऑफ टू एक्स। अब कॉस ऑफ टू एक्स को हम लिख सकते हैं सेक ऑफ टू एक्स। तो यदि दिए गए फलन का समाकलन आई हो तो इसे हम लिख सकते हैं one plus integration sign one plus tan square x upon one minus tan square x d x equal to, इसको सरल करने पर हमें मिल गया था सेक ऑफ टू एक्स और फिर ये डी एक्स। तो सेक एक्स का जो INTEGRATION होता है ये हमें मिलता है log of tan of pi by four और यहाँ पर मिलेगा two x upon two, x upon two होता है लेकिन यहाँ पर एक्स के स्थान पर है टू एक्स, तो ये हमें मिल जाएगा टू एक्स अपॉन टू और फिर ये one by two plus c. आगे जब इसे सरल कर देंगे तो ये सी जो है समाकलन नियतांक है, ये वन बाई टू हम बाहर ले लेंगे तो ये वन बाई टू और फिर log of tan of pi by four plus x plus c, ये दिए गए फलन का समाकलन हमें प्राप्त हुआ। फलन दिया गया है y equal to tan inverse, फलन दिया गया है y equal to tan of sine inverse x upon square root over one minus x square. तो यदि आप साइन इनवर्स एक्स का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा one upon square root over one minus x square. तो यहाँ पर उचित प्रतिस्थापन यही होगा कि हम साइन इनवर्स एक्स को यदि हम टी मान लें तो इसका अवकलन हमें मिलेगा square root over one minus x square और फिर ये d x equal to d t. इसे समीकरण दो दे देते हैं। अब दिए गए फलन का यदि समाकलन आई हो तो इसे हम लिखेंगे integration sign tan of sine inverse x upon square root over one minus x square d x. प्रतिस्थापन का उपयोग करते हैं, साइन इनवर्स एक्स को हमने टी लिखा था तो ये आपको मिल जाएगा tan of t और ये d x upon square root over one minus x square, इसको हमने डी टी से रिप्लेस किया था, डी टी से हम इसे रिप्लेस कर देंगे। तो हमें जो INTEGRATION मिल रहा है ये INTEGRATION tan t d t. अब टेन का INTEGRATION आपको पता है लॉग ऑफ सेक एक्स, तो यहाँ पर सेक टी हो जाएगा और प्लस सी, जहाँ पर सी समाकलन नियतांक है। तो दिए गए फलन का समाकलन हमें प्राप्त हो जाएगा यदि हम टी के स्थान पर जो साइन इनवर्स एक्स है उसे अप्लाई कर दें, तो आपको मिल रहा है log of, log of sec of sine inverse t plus c. ये है दिए गए फलन का समाकलन।